नमस्कार मैं रीमा आप सभी का स्वागत करती हूँ जल संदेश टाइम्स में बॉलीवूट के किंग यानी शारुखन कुछ करे या ना करे पर वो किसी ना किसी वज़े से चर्चा में आ ही जाते हैं पिछले दिनों अपने एक वीडियो के चलते चर्चा में बने हुए थे जो एक डिजिटल प्लेटफॉर्म के विज्यापन से जुड़ा हुआ था जब सोचल मीडिया पर पाकिस्तानी पीम के साथ उनके एक पुरानी फोटो वाइरल होने लगी तो ट्वीट पर उन्हें बाइकाट करने की मांग की जाने लगी ट्वीट पर बाइकाट सारुखान ट्रेंट करने लगा था अब शारुखान भगवान गनेश की मूर्ती की फोटो शेर कर सुर्खियों में आ गए है जिहां सुपरस्टार शारुखान सर्वधर्म संभाओं में यकीन रखते हैं उनके घरहोली, दिवाली, ईद, गनपती सारे तेवार काफी धूमधाम से मनाई जाते हैं शाद यही बात कुछ लोगों को अच्छी नहीं लगती इस बाद शारुखान भगवान गनपती की मूर्ती के कारण सोशल मीडिया पर टोल्स के निशाने पर आगे यूजर्स उन्हें धर्म की याद दिलाने लगे दरसल सारुखान ने अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर फैंस के लिए गनपती विसर्जन की शिपकामनाय साजा की भगवान गनपती की एक तस्वीर शेयर करते वे शारुख ने एक दिल को छू लेने वाला नोट लिखा जिसमें उन्होंने लिखा भगवान गनीश का आशिर बाद हम सभी के साथ तब तक बना रहें जब तक हम उन्हें अगले सार फिर से नहीं देख लेते गनपती पपा मौरिया शारुख की इस पोस्ट से जहां फैंस खुश हैं तो वहीं कुछ कट्टर पंथियों को उनका गनपती प्रेम रास नहीं आ रहा है शारुख खान के पोस्ट पर कुछ यूजर्स उन्हें धर्म की याद दिलाते हुए दिख रहे हैं एक ने लिखा कि आप मुस्लिम होकर ये सब कर रहे हैं किसे ने कहा कि आपको ये सब नहीं करना चाहिए तो कुछ ने उन्हें काफिर ही बता दिया विसे ये पहली बार नहीं है जब शारुख खान इससे पहले भी गनपती पूजा कर ट्रोल्स के निशाने पर आ चुके हैं पिछले साल भी शारुख ने उत्सों के अफसर पर हादिक शुपकामनाई भेजी अपने माते पर एक लाल टीका के साथ एक मोनोक्रोन तस्वीर साजा किया था और इस पर भी ट्रोल्स ने शारुख को स्रोशल मीडिया पर जम कर खरी खोटी सुनाई थी हाला कि कुछ लोग ऐसे भी हैं जिने शारुख का यंदास काफी पसंद आ रहा है फिलाल वर्क फ्रंट की बात करें तो शारुख पुणे में इटली की अगली फिल्म की शूटिंग कर रहे है फिल्म में नयंतारा प्रिया मडी और राना दगनुबत्ती भी है महिस सूत्र की माने तो शारुख खान का रोल इस फिल्म में काफी हटकर होने वाला है जबकि नयंतारा उनके साथ लीडर रोल में नजर आएंगी महिराना दगनुबत्ती इस फिल्म में विलेन का किरदान निभाने वाले है ऐसे ही मनोरंजन से जुड़ी खबरों के लिए बने रहे जन संदेश टाइम्स के साथ